Hello guys, welcome to our channel Indraakshita Vlogs Today we will tell you how to make stuffed paratha and in this stuffing we have मूली और पनीर पनाथा अब हम क्या करेंगे कि चार मूली ले ले लेंगे और उसके पत्ते भी ले लेंगे और उनको अच्छे से साफ करके अच्छे से छील करके हम उसे कदुकस करके और उसमें नमक लगाके रख देंगे और थोड़े दिर बाद देखेंगे कि उसमें पानी निकलाया है और उसको हास से निचोड करके हम जब तक निकालते रहेंगे पानी ये हमारा स्टुफिंग का समान त्यार हो गया है अब हम डोलेंगे हम देलेंगे इस तरह हम बेल लेंगे और इसमें हम यह हमने जो तियार की थी इसमें हम पनीर वाला इसको ऐसे रख लेंगे और इसके बाद हम इसको ऐसे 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 और ऐसे ऐसे कर लेंगे और हलका सा दवाव डालेंगे जादे दवाव नहीं डालेंगे क्योंकि फट जाएगा और फिर हम ऐसे लेकर के हलका हलके हातों से ऐसे और फिर हलका बेलेंगे हलके हातों से बेलेंगे हमारा तवा गरम हो चुका है अब उसमें पराठा डाल देंगे प्रफ़ से घ्रफ़ एफ जिए जो जब हम जो खुटाँ के लिए खुटाँ के लिए की फिए ताफ जो जो गड़ा है गयाशा अभी फूली रखेंगे स्लो नहीं करेंगे वेत्त पूली रखेंगे लगाएंगे उपर हम इसमें तेल लगा सकते हैं, घी लगा सकते हैं हम इसको सिंपल भी ऐसे शेक करके, मक्रहा लगाखर भी खा समयर भी खा सकते हैं लंच में रे सकते हैं बच्चों को अभी रही नहीं हुआ जब अच्छी तरह हो जाएगा अब इसमें हलका सा ओल लगाएंगे दोनों साइट लगाएंगे इसको पलटके पेखते रहेंगे जब तक यह अच्छी से क्रिस्पी लाँ हो जाएगे अब हम इसको कैस को थोड़ा स्लो कर लेंगे यह देखेंगे कितना अच्छा ब्राउन हो चुका है अब यह करारा हो रहा है आपको जितना करारा खाना है आप उस हिसाब से आप उसको करारा करते जाएए आपको यह देखें बिलकुल करारा हो चुका है अब यह हमारा पराथा तयार हो चुका है अब हम इसको प्लेट में सल करेंगे यह देखें आप इसको पनीर के पनीर के पराथे हमारे तयार हो गये हैं दही के साथ आप सुवे खा सकते हैं लंच में खा सकते हैं जाए जाए पराथे के जाए हैं So, you saw the recipe of making this paneer paratha with radish, you can have it in your breakfast, lunch or even in dinner if you want So, see how yummy and delicious and crispy it is looking So guys, if you liked our video please do give it a thumbs up, do subscribe, like, share and comment any of your recipe requests or anything any of your request thank you guys for viewing bye bye